श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, आज 6 फरवरी और साथ ही माघ माह का सोमवार का दिन आज पड़ रहा है। दोस्तों आज सोमवार का, आज हम आप सभी को एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिस उपाय का अगर जप आप लोग आज की शाम करते हैं तो आप अपने जीवन की सभी प्रकार की बाधाओं से, सभी प्रकार के संकटों से, सभी प्रकार की दुख भरी परिस्थितियों से आप मंत्र मुक्त हो जाएंगे। दोस्तों आज का यह उपाय बड़ा ही कारगरी उपाय है और हम आपको गारंटी देते हैं कि आज के इस उपाय को करने के बाद में आप लोगों को इसके बाद में कोई उपाय करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों ये जो उपाय है बड़ा ही कारगरी उपाय है और इस उपाय को अगर आप लोगों ने कर लिया तो आपके जीवन की सभी संकट, आपके जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो जाएंगे। और दोस्तों ये जो उपाय है यह उपाय महादेव को प्रसन्न करेगा, भगवान शिव को प्रसन्न करेगा और भगवान शिव प्रसन्न होने के बाद में आपके जीवन की सभी बाधाओं और कष्टों को दूर कर देंगे। दोस्तों आज सोमवार का दिन है और जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा आराधना कर, की जाती है, इनका व्रत किया जाता है और इन्हें पूजा जाता है। सोमवार के आधिपत्य स्वयं भगवान शिव होते हैं और सोमवार के दिन का अपना एक विशेष महत्व माना जाता है। ऐसे में दोस्तों आज के दिन इस उपाय को करना बेहद ही कारगरी रहेगा और बेहद ही शुभ रहेगा। तो आप लोगों को माघ माह के इस सोमवार पर इस उपाय को जरूर करना चाहिए। किस प्रकार से, किस तरह से इस छोटे से अचूक उपाय को करना है, संपूर्ण जानकारी आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें और इस छोटे से वीडियो को अपने मित्र बंधु तक शेयर करें ताकि उन्हें भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, परंतु उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आज सोमवार का दिन है और सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। तो ऐसे में आज की शाम आप इस उपाय को प्रदोष के समय करें। प्रदोष का जो समय होता है, प्रदोष का समय बहुत ही चमत्कारी और कारगरी समय होता है। इस समय पर आप लोग एक काम करें, तीन पत्तियों वाला बेलपत्र ले लें और तीन पत्तियों वाले बेलपत्र को लेकर अपने घर में किसी भी अच्छी जगह पर बैठ जाए। उससे पहले आपको थोड़ा सा चंदन लेना है और तीन पत्ते वाला बेलपत्र लेना है। फिर आप लोगों को अपनी आंखें बंद करनी है और आंखें बंद करने के बाद में आप लोगों को लगातार 108 बार आप लोगों को या फिर 8 बार आप लोगों को ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना है। और ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करने के बाद में आपको उन तीन पत्तियों वाले बेलपत्र पर तीनों पत्तियों पर चंदन लगाना है। और उसके बाद में आप लोगों को आपके घर के आसपास अगर कोई भी मंदिर है भगवान शिव का तो वहाँ पर जाकर शिवलिंग पर अर्पित करना है या फिर अपने घर के पूजा स्थल पर रख देना है। इससे घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी, घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी और जीवन की सभी प्रकार की आर्थिक समस्याएं समाप्त होंगी। तो एक बार कर कर देखिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।